कि अपिसडाज़ के नियूख सब्झे नुज भरत में आप सभी का स्वागति ऐस वक्त में आपके साथ रिचार सिंग best और ही तप अपन आजिक राशी फलKay आज новम में जानेनगी मेश राशी से लेकर मीन राशी तक्त के जात्मूं का आजिका लेका क्या उपाय करने होंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज के राशी फल का सिलसिला आपको कोई पुरसकार मिलने से महौल खुश्णुमा रहेगा उपाय बुध मंत्र का जाप करें मिथुन राशी आपको अपने स्वास्ति की प्रती सचेत रहने की आवश्रक्ता है घर में किसी पुझा पाठ का आयोजन कर सकते हैं उपाय हन्मान 40 का 11 बार पाठ करें करक राशी आपकी कोई डील फाइनल होते होते रुख सकती है आपको अपने बढ़ते खर्चूँ पर ध्यान देनी की आवश्रक्ता है उपाय चने की दाल और पीले वस्त्र दान करें सिंग राशी आज आपका दिन सामानी रहने बाला है आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ आनंद में समय व्यतीत करेंगे उपाय सूरे देव को जल अरपित करें कन्या राशी आज आपका दिन प्रभाव प्रताप में वृध्धी लानी बाला रहेगा आपके चारों ओर का बात्ता वरंट खुश नुबा रहेगा आप किसी धार्मिक आयोजन में संबिलित हो सकते हैं उपाई सर्सु की तेल का दान करें तुला राशी आज आपका दिन आर्थिक द्रिष्टिकोर्ट से अच्छा रहेगा आपका यदि कोई जमीन जायदाद से सम्बंधित मामला लटका हुआ था तो उसमें भी फैसला आपकी पक्ष में आ सकता है उपाई परिवार के किसे व्रद्ध को उनी कपड़े भेट करें धनु राशी आज आपका दिन खुश्यों से भरा रहेगा माता पिता के आशिरवाल से आपका कोई रुका हुआ कार्य पूरा होगा उपाई देशी घी का दीब जलाए मकर राशी आपको कोई निवेश सोस समझ कर करने की आवश्यक्ता है जीवन साथी की ओड़ से आपको क कोई उपाहार मिल सकता है उपाई शिव चालीसा का पाट करें कुम्ब राशी आपकी तरक्य की राव में आ रही बाधा दूर होगी जीवन साथी की करियर में अच्छा उच्छाल देखने को मिल सकता है उपाई भगवान सत्य नारायन की कथा करें मीन राशे, कारी शेत्र में यदि आपको किसी कारी को लेकर टेंचन चल रही थी तो वो भी दूर होगे और आप जल्दबाजी में किसी से कोई बात ना बोले सरकारी योजनाओ का आपको पूरा लाग मिलेगा उपाए गड़ेश लक्ष्मी जी की उपासना करें फिलाल के लिए आज की राशे फल्द में वसे पना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए आप जुड़े रहे सीनियूस भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाँ